बहुत सारे भाई लोग जो हैं CNC ट्रेनिंग से ट्रेनिंग लेकर आकर मुझे फोन करते हैं कहते हैं भाई यार काम लगवा दो तो मैं उनको मैं भेजता जब इंटरव्यू में हूँ तो भाई वो लोग इंटरव्यू में फेल हो जाते हैं तो जब इंट्रव्यू में फेल हो जाते हैं तो भाई अब मैं क्या कर सकता हूं भाई मेरी कंपणी तो घर की तो है नहीं कि मैं तुम्हें लगवा दूँगा भाई मेरा सिर्फ काम है आप लोगों को लोकेशन बता देना कंपणी बता देना एयर चार का कॉंटेक्ट नम्मर सेर कर देना आप यह सोचोगे कि भाई मैं सिपारिस करके आपकी नोकरी लगवा दूँगा तो भाई ऐसा नहीं हो सकता है क्योंकि यार देखो CNC ऑपरेटर जो है न कम पांच साल छे साल का एक्सप्रेंस तो मांगते हैं कंपणी में माइक्रोमीटर यर गेज बोर गेज बहुत सारे जो इस्टुमेंट हैं आपको यूज करना आता हो चलाना आता हो तभी कंपणी आपको लेगी आप यह सुचोगे कि भाई ऐसा है कि मैं बस जाओंगा सर्टिफिकेट दिखा दूंगा कि मैं ट्रेनिंग सेंटर से ट्रेनिंग लेकर आया था अब आप अगर नाम ले लोग है ना तो ही कंपनी वाले भगा देंगे